What's up everyone, this is me Jazz and welcome to my channel Jazz Life, English Shoei Kaffee, अब बात करते हैं Hindi में, so guys, आज इस वीडियो में मैं आपके लिए एक नए प्रोड़क्ट का अन्बॉक्सिंग लेकर आया हूँ, और जो प्रोड़क्ट है, वो है Sandisk की तरफ से Extreme Pro Memory Card, So, आप देख सकते हो, यह Memory Card है, and इसकी Unboxing आज मैं करने वाला हूँ, So, Recently, अभी मैंने अपना जो Camera है, वो पर्जेस करा था, Canon का 200D Mark II, उसकी जो Unboxing Video है, वो मैंने कार्ट में Link मिल जाएगा, आपको आप वो चेक कर सकते हैं, मैं अल्रेडी बना चुका हूँ वो वीडियो, and उसके साथ जो Memory Card मिलता है, वो 16 GB का मिलता था, जो अभी वैसे मैं शूट कर रहा हूँ उससे, लेकिन यह में पास एक Extra है, पुराने कैमरे का, सो, इस कैमरे में 4K सपोर्टेड है यह, सो मैंने सोचा की यार, 4K में भी वीडियो बना के देख लेते हैं, बट यह जो 16 GB वाला, इसके साथ मिलता है, Memory Card यह सपोर्ट नहीं करता है 4K को, and इसके लिए 4K के लिए यह बेस्ट वाला कार्ड है, जिसकी स्पीड है 170 Mbps, तो जाके चेक कर सकते हो, वैसे offline market में भी चेक कर सकते हो prizes, but मैं आपको recommend करूँगा कि आप Amazon से लो, क्योंकि Corona virus का भाई हर जगा lockdown चल रहा है, जादा भार मत निकलो, घर बेठे चीज आ जाएगी, अगर requirement है, सो Amazon से ले लो, एक बड़ी मैं फिर से इसको आपको दिखा देता हूँ कि क्या है ये, तो अब ये तो मैंने आपको दिखा दिया, अब चलते हैं और करते हैं इसको unbox चल दी से, तो गाईस ये आप देख सकते हो, आपके सामने है, यहाँ पे ये SD card जो की है, सैंडिस की तरफ से, एक्स्ट्रीम प्रो, SDXC, UHS 1 card, तो यहाँ पे, UHS 2 cards भी आते हैं, बट वो थोड़े से different होते हैं, अभी मैं आपको बताता हूँ, क्या difference होता है दोनों में, तो आप देख सकते हो, यहाँ पे जो ये है, ये पूरी तरीके से pack है, ये कोई इसका open नहीं होगा, इसको फाड़ना ही पड़ेगा, सो जल्दी से मैं इसको यहाँ से, नीचे से इसको फाड़ना शुरू करता हूँ, और ये ढंक से नहीं फटा, सो ये पूरा box sealed होता है, यहाँ से, अब निकलेगा कार्ड, इसको कूड़े का थोड़ा सा में नीचे फेक दता हूँ, और ये आया यहाँ से ये कार्ड, सो आप ये देख सकते हो, ये है कार्ड और यहाँ पे, इसके साथ सॉफ़वेर भी मिलता है, रिकवरी प्रो, सॉरी, रेसक्यू प्रो, जो है, इसका सीरियल नमबर भी यहाँ पर है, सो ये है कार्ड, जल्दी से इसके ऊपर ये सेलोफिन पेपर है, इसको हटाते हैं, सो यहाँ से यह चोटा सा इसका बॉक्स है, एंड यहां से अगर मैं इसको अब निकालूँ तो यह आ गया हमारे पास memory card जो की है 64 GB का एंड मैं पुराना वाला आपको card दिखाता हूँ अपना तो यह हैं दोनों card लेफ्ट साइट पर आप देख सकते हूँ वो 16 GB है एंड यह 64 GB है यह पुराना card है जो mainly DSLR के साथ आता है I mean हर DSLR के साथ आता है बट यह वाला आपको अलग से purchase करना पड़ता है और यह थोड़ा सा expensive भी होता है यह फ्री वाला इसमें 48 MBPS स्पीड है और इसमें 170 MBPS की स्पीड यह है और साथ में UHS अगर मैं 1 की बात करूँ तो आप यहां पर देख सकते हो दोनों card पर ही यहां पर एक strip है और यह UHS 1 card UHS 2 cards में 2 strip होती है तो यह difference होता है Unbox मैंने कर लिया है अब इसको लगाएंगे अपने camera में Unboxing आपने देख ली इस card की and 4K supported up कर जाएगा क्योंकि यह card मैं इसमें लगा दूँगा अपने camera में and 4K वैसे घर में तो इतना जादा requirement नहीं होती है Full HD पे sufficient होती है और फिर भी मैं try करूँगा 4K में अपनी वीडियो को लेकर आने के लिए इन व्लॉक वगेरा शूट करूँगा तो वह पक्का मैं आपको जो scenes वगेरा दिखाऊंगा वह 4K में बहुत जल्दी इस channel पर मैं डालने वाला हूँ दूसरे channel के लिए देखते हैं 4K करते हैं नहीं करते हैं बट इस channel पर 4K के जो clips हैं वह भी मैं आपसे बहुत जल्दी शेयर करने वाला हूँ अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो कर देना like, channel को कर देना subscribe मैं मिलता हूँ आपसे next time